Hello everyone, welcome to my channel. So today we'll do the chapter number 15 that is some natural phenomena. This chapter has been taken from the NCERT science book of grade 8th. So let's get started. In this chapter we'll talk about some natural phenomena जो भी हमारे एटमॉस्फेयर में होते हैं, नेचर द्वारा होते हैं, जैसे कि बारिश का आना, थंडरस्टॉर्म, जैसे आपने देखा होगा जैसे ही बारिश आती है उससे पहले जो है बादल गरजते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। जैसे कि आप क्लास 11th में ऑलरेडी रीड कर चुके हो किसके बारे में कि हवा कैसे बनती है, how do the winds originate, you know that कि जैसे जो है जो जैसे ही हवा जो है हल्की हो जाती है that tries to rise up, ठीक है। तो फिर किस तरीके से स्टॉर्म्स आते हैं, साइक्लोन्स आते हैं because of the difference in atmospheric pressure. You learn that cyclones can cause a lot of damage to human life and property. जैसे ही बहुत बड़े साइक्लोन आते हैं तो ये डैमेज कर देते हैं ह्यूमन लाइफ, कई ह्यूमन लाइफ चली जाती हैं और जान और माल का नुकसान होता है। आपको सबको पता है कभी किसी के जो है एनिमल की डेथ हो जाती है, या जैसे आपने देखा होगा जैसे ये साइक्लोन आते हैं उनमें जो है कार, व्हीकल्स वगैरह भी जो हैं पानी के साथ बह जाते हैं, जिसकी वजह से they cause a lot of damage, that is human life and property. You also learn that we can protect ourselves from these destructive phenomena to some extent. और हम कुछ एक्सटेंट तक इन डिस्ट्रक्टिव फिनोमेना से अपने आप को सेव कर सकते हैं। In this chapter we shall discuss two other destructive natural phenomena. These are lightning and earthquake. आज जो हम बात करने जा रहे हैं वो है लाइटनिंग की, जो कि बिजली गरजती है। जैसे ही बिजली गरजती है तो आपने देखा होगा नेक्स्ट दिन जो है न्यूज़पेपर में आप पढ़ते होंगे कि इस जगह पे लाइटनिंग हुई और जिसकी वजह से जो है वहाँ पे कुछ, अ, जानवर मर गए या कोई ह्यूमन लाइफ का नुकसान हो गया या किसी का घर जल गया। एंड अर्थक्वेक, ये ये सब चीज़ें हैं जैसे कि लाइटनिंग या अर्थक्वेक के बारे में इस चैप्टर में हम बात करेंगे। We shall also discuss what step we can take to minimize destruction caused by these phenomena. और अब आज हम बात करेंगे क्या कौन-कौन से स्टेप्स हम ले सकते हैं ताकि जो है ये जो हमारे सराउंडिंग में डिस्ट्रक्शन होती है उनको जो है बचाया जा सके, डिस्ट्रक्शन को मिनिमाइज किया जा सके, राइट। तो आज का जो हमारा सबसे पहले टॉपिक है वो है लाइटनिंग। तो आपने देखा होगा जैसे ही बारिश आने वाली होती है तो बादलों की गड़गड़ाहट शुरू हो जाती है, जिसको कि हम लाइटनिंग बोलते हैं, right. You might have seen spark on electric pole when wire become loose. तो आपने बहुत नेचुरल वे में देखा भी होगा जब किसी इलेक्ट्रिक पोल की जो वायर लूज हो जाती है वहाँ पे जो स्पार्क्स निकलते हैं। This phenomenon is quite common when wind is blowing and shaking the wires. ये फिनोमेनन बहुत ही कॉमन होता है जब हवा चलती है और जो है जो तारें होती हैं उनको हिलाती हैं, तब जो है इसमें जो है स्पार्क प्रोड्यूस होता है। You might have also seen sparks when a plug is loose in its socket. Lightning is also an electric spark but on a huge scale. आपने कई बार देखा होगा जैसे आप कपड़े प्रेस कर रहे हो तो एकदम से जो है आयरन का अगर शू लूज हो जाए तो उसमें से स्पार्क निकलता है। इसी तरीके से जो बादलों की गड़गड़ाहट से लाइटनिंग प्रोड्यूस होती है वो भी एक इलेक्ट्रिक स्पार्क की तरह होती है, लेकिन ये बहुत ही बड़े ह्यूज स्केल पे होती है। So it's on a huge scale. वहाँ पे भी जो इलेक्ट्रिक स्पार्क की जनरेशन होती है, लेकिन वहाँ पे इलेक्ट्रिक चार्ज कैसे जनरेट होते हैं ये हम नेक्स्ट जो है पढ़ेंगे। जब जैसे जैसे हम चैप्टर को आगे पढ़ते जाएँगे तो अब हमें पता भी चलेगा कि जो लाइटनिंग है वो किस तरीके से ह्यूज इलेक्ट्रिक स्पार्क है on a huge scale. In ancient time, बहुत पुराने समय में people did not understand the cause of the spark. लोगों को नहीं पता था कि ये जो स्पार्क है, आसमान में बिजली गिरती है, इसका कॉज क्या है। They were therefore afraid of lightning and thought that the wrath of God was visiting them. जैसे ही बादलों की गड़गड़ाहट से लाइटनिंग होती थी तो वो डर जाते थे, वो सोचते थे कि अब जो है उन्होंने कुछ गलत किया है और जो भगवान है उनके जो उनके ऊपर अब जो कहर ढाने वाला है, ये कह सकते हैं कि भगवान का श्राप अब शुरू होने वाला है। Now of course we understand that lightning is caused by accumulation of charges in the cloud. तो अब हमको थोड़ा-थोड़ा ये समझ में आने लग गया है कि लाइटनिंग है वो इसलिए होती है क्योंकि अकमुलेशन ऑफ चार्ज हो जाता है। कहाँ पे? क्लाउड्स पे। So it is caused by the accumulation of charges in the cloud. So cloud की फॉर्मेशन कैसे हुई? You might have read in your water cycle. तो ये जो है प्लांट्स होते हैं उनके थ्रू जो ट्रांसपीरेशन के थ्रू वाटर लॉस होता है, और जितने भी हमारे सोर्सेज ऑफ वाटर होते हैं वहाँ पे भी इवेपोरेशन कहाँ से, with the help of the sunlight, ये जो है पानी इवेपोरेट हो जाता है। जैसे जैसे ऊपर जाता है तो क्या हो जाते हैं, ये वाटर ड्रॉपलेट्स जो जो है इकट्ठे होके क्लाउड्स बनाते हैं। So as they go higher and higher ये जो है ठंडे हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो है अब ये जो है अपने आप में मॉइस्चर समा नहीं पाते हैं और प्रेसिपिटेशन हो जाती है, जिसको हम बोलते हैं रेनफॉल, राइट। तो इसी तरीके से जो लाइटनिंग होती है that is caused by accumulation of charges in the cloud. हमें ये तो पता है कि क्लाउड कैसे फॉर्म हो, होते हैं, लेकिन अब जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएँगे हमें ये भी पता चला जा, चलेगा कि कम्युलेशन ऑफ चार्जेस कैसे होती है क्लाउड पे, right. We need not to afraid of lightning but we have to take precautions to protect ourselves from the deadly spark. अब हमें लाइटनिंग से डरने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी हमें अपने आप को प्रोटेक्ट ज़रूर करना चाहिए from the deadly spark. The sparks that the Greek knew about. ये कैसे स्पार्क हैं जिनके बारे में ग्रीक को पता था? The ancient Greeks knew as early as 600 BC that when amber, amber is a kind of resin.
तो एम्बर जो होती है वो एक काइंड ऑफ रेजिन होता है। जब ये जो है इसको रब किया जाता है विद फर, फर आपने देखा होगा वूलन क्लोथ्स जो कई होते हैं फर वाले होते हैं, it attract light object such as hair. तो इवन आपने भी कई जैसे रेशमी कपड़े होते हैं, सिंथेटिक फाइबर वाले क्लोथ होते हैं, जब आप जो जैसे सपोज आप रात, रात को when you are going to suppose to change them, अपना नाइट सूट कॉटन का डालते हो, so when you are taking off that synthetic cloth, तो आपने बहुत बार देखा होगा कि जो है वो अपने बालों को खींच लेते हैं, अपने आपके बालों को खींचते हैं कपड़े अपनी तरफ, राइट। कई बार ऐसे होता है कि जैसे बाहों पे भी जो आपके बाल हैं वो भी थोड़ा थोड़ा सा अट्रैक्ट होते हैं। You might have see that when you take off woollen और polyester cloth your hair stands on end. जैसे कि इस बुक में भी कहा जा रहा है कि जैसे ही आप अपने रेशमी कपड़ों को, वूलन को या पॉलिएस्टर के क्लोथ को अपने you take off them, तो आपको क्रैकलिंग साउंड सुनती होगी, राइट। जैसे आपके बाल हैं वो एंड्स पे खड़े हो जाते हैं, जैसे आपके सिर के बाल हैं वो खड़े हो जाएँगे और उसके साथ आपको क्रैकलिंग साउंड भी मिलती है, इवन आपको स्पार्क देखने को भी मिलता है। अगर आपने कभी भी नहीं ट्राई किया तो प्लीज़ इस वीडियो को पॉज करके जो है आप ट्राई करने की कोशिश करें। कोई भी वूलन क्लोथ लें और आप जब उसको अपनी बॉडी से उतारने की कोशिश करोगे तो जो है आपके बाल हैं उसके साथ चिपकेंगे और मोस्ट इंपॉर्टेंट आप स्पार्कलिंग को भी देख सकते हैं। So this is how you can feel the, uh, some kind of sparkling, right? In 1752, सत्रह सौ बावन बवंजा में क्या हुआ कि एक साइंटिस्ट थे, that is Benjamin Franklin, and American scientist showed that lightning and the spark from your cloth are essentially the same phenomenon. जैसे ही आसमान में बिजली कड़कती है, आसमान में जो लाइटनिंग होती है वहाँ पे भी सेम फिनोमेना होता है, जैसे कि आप अपने क्लोथ से जो है इस तरीके की लाइटनिंग प्रोड्यूस कर सकते हो। However it took 2000 year for this realization to occur. लेकिन इस रियलाइजेशन को हैपन होने में, अकर होने में कम से कम 2000 लग गई। I wonder why they took so many years to realise the similarity. उनको इतने साल क्यों लगे, जो बात एक कॉमन सी थी उसको एक्सेप्ट करने के लिए 2000 साल लग गए। Scientific discoveries are a result of hard work by many people, it can sometimes take a long time. तो इसका मतलब ये नहीं है कि 2000 साल तक जो है साइंटिस्ट ने कुछ किया ही नहीं, दे केप्ट ऑन ट्राइंग। कई बार क्या होता है, ये जो आप हार्ड वर्क करते हो तो उस तरीके से जो है आपको बहुत बार जो कई बार जो है आपको लंबी वेट भी करनी पड़ती है। सो इसलिए जो स्टूडेंट्स, मेरा आपको सजेशन है कभी भी किसी सिचुएशन में देख के कभी भी गिव अप ना करें। जैसे आपको थॉमस अल्वा एडिसन की स्टोरी का भी पता होगा कि जब उसने उन्होंने बल्ब डिस्कवर किया था तो उनका बल्ब एक ही बार में जग नहीं पड़ा था। सो कम से कम उनको हज़ार बार ट्राई करना पड़ा कि वो बल्ब में कौन सा चीज़ का फिलामेंट लगाएँ कि बल्ब जग जाए। लेकिन कितनी बार उन्होंने ट्राई किया, it tried nearly thousand time, लेकिन उनको ये ज़रूर पता चल गया था कि ये थाउजेंड चीज़ें ऐसी हैं जिनसे जो है वो इलेक्ट्रिक करंट पास ही नहीं होता है। भले ही उनको, अम, फिलामेंट जैसे कि उन्होंने टंगस्टन का उपयोग किया, उनको ये नहीं पता था कि टंगस्टन का उपयोग करना है, लेकिन उनको ये ज़रूर पता चल गया था ये जो 999 चीज़ें हैं वो क्या हैं, वो इंसुलेटर हैं, वो कभी भी इलेक्ट्रिक बल्ब को जगा नहीं सकेंगी। भले ही आप कुछ ना कुछ करते रहो, लेकिन अभी भी किसी सिचुएशन में आपको गिव अप नहीं करना चाहिए। इसीलिए ये जो है इस सिचुएशन में भी आपने देखा एक चीज़ को प्रूव करने के लिए 2000 साल लग गए, but they never gave up. तो आप भी कभी किसी सिचुएशन में सिचुएशन में गिव अप ना करें, अपना हौसला बनाए रखें, धैर्य बनाए रखें और अपना हार्ड वर्क करते रहें, राइट। अब जो हम डिस्कस करेंगे, we shall now study some properties of electric charges. तो अब हम इलेक्ट्रिक चार्जेस की कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानेंगे। We shall see how they are related to the lightning in the sky. तो ये जो कैसे सिमिलर होती है lightning in the sky. Let us perform some activities to understand the nature of electric charges. तो अब हम जो है कुछ इलेक्ट्रिक एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करेंगे to understand the nature of electric charges. But recall first what you might have played as a game. When you rub a plastic scale on your dry hair, the scale can attract very small pieces of paper, right? आपने ग्रेड सिक्स में आपकी साइंस की टीचर में आपको ये पढ़ाया होगा कि जो है एक आपको कॉम्ब लेना है तो आप इसमें क्या करना है, एक पेपर लेके वहाँ पे आपको छोटे-छोटे पेपर के टुकड़े जो है रख देने हैं। So what you will see कि अगर आप इस कंघी को अपने बालों से रब करते हो, मेक श्योर ये जो आपके बाल हैं वो ड्राई होने चाहिए, they should not be oily. So when you rub your comb with your hair, so when you will bring this comb to the um, near the paper, so what they will happen, what will happen is they will clinch here. ये जो है, अ, पीसेस ऑफ पेपर हैं ये इस कॉम की तरफ, तरफ अटैक, अट्रैक्ट हो जाएंगे। ये आपने ग्रेड सिक्स में एक्टिविटी ज़रूर की होगी। एंड आपने यहाँ पे देखा कि यहाँ के चार्जेस की फॉर्मेशन होती है, तो इससे हमें ये पता चल गया कि जो चार्जिंग होती है वो रबिंग से जनरेट होती है। Definitely when you are taking off your cloth, जैसे कि हमने लास्ट वाली एक्टिविटी में भी देखा था कि जो चार्जिंग किस तरीके से प्रोड्यूस होती है लाइटनिंग, तो वहाँ पे हमने ये देखा था कि when you are taking off your woollen और पॉलिएस्टर क्लोथ, तो आप उस क्लोथ को रब कर रहे हो you are with the body, so इसलिए चार्जेस की जनरेशन हो रही थी जिसकी वजह से लाइटनिंग या स्पार्क था। इसी तरीके से आप कॉम वाले केस में भी देखोगे कि कॉम को जैसे ही हमने रब किया, it started attracting very small pieces of paper. तो इससे हमें ये बात श-, जो है श्योर होगी कि charges can be produced by rubbing. So how this, uh, charging by rubbing is done, so we shall discuss in the next video. So in the next video we'll, uh, do the activity 15.1. Till then you stay tuned and thank you so much for watching.